नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Dev gk tricks में। तो दोस्तों, हम लोग यहाँ पर सामान्य अध्ययन का टेस्ट लगाएंगे, जिसके अंतर्गत आप लोग उत्तर प्रदेश, साथ में सामान्य विज्ञान और आपके कह सकते हैं अदर जितने भी सब्जेक्ट होते हैं सभी सब्जेक्ट के कंबाइंड आपका कह सकते हैं टेस्ट होगा। और प्रश्न, प्रश्न जो आपके हैं काफ़ी टफ रखे गए हैं, ठीक है। वर्तमान के परीक्षा के दृष्टि को देखते हुए ये आपका टेस्ट पेपर बना है। तो यहाँ पर जितने बच्चे जुड़ चुके हैं सभी बच्चे वीडियो लाइक कर दें, शेयर भी कर दें और नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में प्लेलिस्ट हमने बना दिया, उसके माध्यम से सभी वीडियो आप देख सकते हैं। चलिए, यहाँ पर आवाज़ आ रही है हमारी, आ रही है। चलिए तो स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर आपका पहला प्रश्न है जो कि नवासी नंबर से है, कह रहा आपसे कि प्राकृतिक गैस में मीथेन की अधिकतम मात्रा लगभग होती है। चलिए नवासी जवाब दीजिए कि प्राकृतिक गैस में मीथेन की अधिकतम मात्रा लगभग होती है, कितने प्रतिशत होती है। नवासी का सही जवाब क्या क्या हो जाएगा? तो याद रखिएगा कि मीथेन प्राकृतिक गैस का मुख्य घटक है, ठीक है, और इसमें जो आपकी होती है आपकी अधिकतम मात्रा होती है ऑप्शन राइट यहाँ पर सी नंबर आपकी 80% होती है। कितनी होती है? 80% होती है, याद रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए। यहाँ पर आपको सुमेलित करने से क्वेश्चन आपके पूछे जाते हैं। यहाँ पर देखिए जो आपका कह सकते हैं रुक्मणी देवी अरुंडेल, ये जो आपके संबंधित हैं वो आपके संबंधित है भारतनाट्यम से, ठीक है, भारतनाट्यम से इसका फोर हो जाएगा। मृणालिनी साराभाई जो आपके हैं वो आपके कथकली से संबंधित हैं, ठीक है, कथकली जो कि केरल का है। सितारा देवी, सितारा देवी का संबंध आपके कथक से है जो कि यूपी का शास्त्रीय नृत्य है। वहीं पर यामिनी कृष्णमूर्ति अर्थात आपका हो जाएगा कुचिपुड़ी जो कि आपके आंध्र प्रदेश का है, ठीक है। तो इस प्रकार से आपके शास्त्रीय नृत्य थे और इनके अनुसार से आपका जो सही हुआ कौन हुआ, ये आपका थ्री हो गया, इसका आपका टू हो गया और इसका आपका क्या हो गया, फर्स्ट हो गया। Four three two one, four three two one जो आपका ऑप्शन राइट होगा यहाँ पर सी नंबर आपका सही हो जाएगा, ठीक है, सी नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि शक संवत आधारित भारतीय राष्ट्रीय कैलेंडर में किसका एक माह के रूप में प्रयोग नहीं किया जाता है। तो यहाँ पर देख सकते हैं शक संवत आधारित जो भारतीय राष्ट्रीय कैलेंडर है तो उसमें एक माह आपका प्रयोग नहीं होता है, वो आपका कौन सा, इक्यानवे का ऑप्शन राइट आपका हो जाएगा यहाँ पर डी नंबर पुष्य, ठीक है, पुष्य आपका नहीं होता है। देखिए चैत, बैसाख, जेठ, आषाढ़, सावन, भादौ, आश्विन, कार्तिक, अग्रहण, पौष, माघ, फाल्गुन होते हैं ना, जबकि पुष्य जो होता है वो आपके सत्ताईस नक्षत्रों में एक नक्षत्र है। ये क्या है, एक नक्षत्र है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन का आते हैं। क्वेश्चन आपका यहाँ पर दिया गया है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यहाँ पर दिया गया है जो कि बानवे नंबर में, और बानवे में किस कुछ इस प्रकार से आपके दिए गए हैं, ठीक है। तो कह रहा आपसे कि निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। पहला पॉइंट है कि संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना 24 दिसंबर 1945 को हुई थी, बात सही है।
सही है बात? तो बिल्कुल आपकी कह सकती हैं बात यहाँ पर जो इसकी स्थापना हुई थी वो आपकी हुई थी आपकी 24 अक्टूबर को हुई थी, है ना? 24 को अक्टूबर को हुई थी, ना कि दिसंबर में हुई थी। तो ये बात आपकी गलत हो जाएगा, ठीक है। और कह सकते हैं दूसरा पॉइंट कि अंतर्राष्ट्रीय शांति सुरक्षा की व्यवस्था करना इसका प्रमुख उद्देश्य है। ये पॉइंट आपका यहाँ पर कह सकते हैं इसका सही है। और तीसरा है कि इसका मुख्यालय आपके न्यूयॉर्क शहर यूएसए के मैनहट्टन टापू पर बना है। तो यहाँ पर ये क्या पॉइंट आपका सही है? तो यहाँ पर आपका ये भी पॉइंट कह सकते हैं कि इसका जो है आपका बना है बिल्कुल सही जवाब है, ये आपकी यूएसए के मैनहट्टन आपके टापू पर बना है। चौथा आपका है, अर्थात देखो दो पॉइंट आपके सही हो गए ना। अंग्रेजी, चीनी, फारसी संयुक्त राष्ट्र संघ की भाषाएँ हैं, तो ये बात गलत है। इनके आधिकारिक भाषाएँ अंग्रेजी, फ्रेंच, क्या है? अंग्रेजी और फ्रेंच हैं। इस प्रकार से देखा जाए अंग्रेजी, फ्रेंच, चीनी, अरबी, स्पेनिश, ठीक है, रूसी, इनको मान्यता प्राप्त है। तो इस प्रकार से देखा जाए यहाँ पर आपका फोर भी गलत हो जाएगा, जवाब हो जाएगा टू और थ्री, टू और थ्री ऑप्शन आपका यहाँ पर बी सही हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन का आते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला दिया गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक असंगत है, कौन सा एक असंगत है। तो देखते हैं यहाँ पर आपका पहला दिया है भजन सोपोरी, भोजन भजन सोपोरी जो संबंधित हैं वो आपके हैं संतूर वादक, ये बिल्कुल सही है। पन्ना लाल घोष, तो भाई पन्ना लाल घोष जो हैं वो आपकी बांसुरी वादक हैं, ना कि जल तरंग हैं, ठीक है। तो इसका सही जवाब आपका क्या हो जाएगा, पन्ना बांसुरी वादक है। ये क्या है भाई, बांसुरी वादक हैं। तो इस प्रकार से ये पॉइंट आपका असंगत है। वहीं पर आपके इंद्रलाल राणा जो कि पखावाज हैं, विश्व मोहन भट्ट जो कि मोहन वीणा संबंधित स्टार गिटार हैं, ठीक है। तो पन्ना लाल घोष जो हैं वो आपके किससे संबंधित हैं, आपके बांसुरी वादक हैं। इस प्रकार से सी आपका गलत था। नेक्स्ट क्वेश्चन का आते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला है कि उत्तर प्रदेश संगीत नाटक अकादमी की स्थापना कब हुई थी। बेहतरीन टेस्ट सीरीज है आपकी। तो यहाँ पर आपका जवाब हो जाएगा चौरानवे का। चलिए बिल्कुल सही है, चौरानवे का ऑप्शन राइट आपका यहाँ पर डी हो जाएगा। याद रखिएगा कि आपके तेरह नवंबर उन्नीस को हुई थी, ठीक है, तेरह नवंबर उन्नीस को हुई थी, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन का आते हैं। क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन एक सही सुमेलित नहीं है। चलिए भाई जवाब दीजिए। तो यहाँ पर पंचानवे का ऑप्शन राइट, देखिए यहाँ पर आपका दिया है चकबंदी योजना, चकबंदी दिया आपका उन्नीस सौ सत्तावन, जो कि बात गलत है, ठीक है। याद रखिए उत्तर प्रदेश में चकबंदी योजना का प्रारंभ हुआ था उन्नीस सौ चौवन में। कब हुआ था? उन्नीस सौ चौवन में हुआ था। और यहाँ पर कह सकते हैं चौवन में हुआ था। और कह सकते हैं कहाँ से, तो मुजफ्फरनगर जिले की कैराना तहसील के सुल्तानपुर जिले की आपकी मुसाफिखाना तहसील से हुआ था, ठीक है। तो इसका जवाब आपका चौवन हो जाएगा। उत्तर प्रदेश राज्य खनिज विकास आपके चौहत्तर में है। उत्तर प्रदेश पर्यटन निगम की स्थापना उन्नीस सौ चौहत्तर में है। किसान बही योजना उन्नीस सौ बानवे, ये सही है, लेकिन पहला आपका गलत हो जाए, चकबंदी योजना उन्नीस सौ चौवन से स्टार्ट हुई थी, याद रखिएगा, ठीक है। बड़े चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन एक सही सुमेलित नहीं है, नहीं है। तो देखते हैं क्या आपका गलती है यहाँ पर। तो पहला दिया है लोकसभा सदस्यों की संख्या आपकी पचासी दिया है। तो भाई लोकसभा सदस्यों की संख्या पचासी नहीं है, कितनी है? अस्सी है। तो इस प्रकार से पहला ही आपका गलत हो गया। बी नंबर दिया है राज्यसभा सदस्यों की संख्या कितनी है? इकतीस है, बिल्कुल सही है। विधानसभा सदस्यों की संख्या 404 है, बिल्कुल सही है। विधान परिषदों की संख्या आपकी हंड्रेड है, बिल्कुल सही है। गलती क्या हुआ? फर्स्ट वाले में गलती था कि यहाँ पर लोकसभा में आपकी 80 सीटें हैं, ना कि पचासी सीटें हैं। समझ में आ गया होगा। आगे बढ़े, चलिए यहाँ पर देखते हैं जो कि आपके यूपी से क्वेश्चन आपका दिया गया है। यहाँ पर दिया है एल्युमिनियम उद्योग, तो याद रखिएगा एल्युमिनियम जो कि आपके रेणुकूट, और रेणुकूट आपका पड़ता है कहाँ पर? आपके सोनभद्र में पड़ता है, ठीक है, सोनभद्र में पड़ता है। तो इसका आपका हो जाएगा टू हो जाएगा। और बात करें सीमेंट, तो सीमेंट आपका जो है आपके चुर्क में है, चुर्क आपका जो सोनभद्र में पड़ता है, तो यहाँ पर आपका इसका आपका फर्स्ट हो जाएगा। उर्वरक की बात करें तो उर्वरक आपका है फूलपुर जो कि प्रयागराज में है, ठीक है। उर्वरक कहाँ है? फूलपुर आपके प्रयागराज में है, ये आपका प्रयागराज है। और परमाणु शक्ति केंद्र जो आपका है ये आपके नरौरा है, और नरौरा आपका बुलंदशहर में पड़ता है, तो इसका आपका हो जाएगा फोर और इसका हो जाएगा आपका थ्री। तो इस प्रकार से आपका हुआ two one four three, two one four three, two one four, two one four three. यहाँ पर है कि भाई कोई गलती हो गई? गलती हो गई। यहाँ पर आपका जो जवाब हो जाएगा सत्तानवे का डी, यहाँ पर टू वन फोर थ्री सही तो है, डी नंबर आपका मिल गया, ये आपका जवाब हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका दिया गया है कि निम्नलिखित नदियों पर विचार कीजिए। यहाँ से क्वेश्चन आपका बना है, तो देखा जाए यहाँ पर क्वेश्चन आपका जो दिया है कि निम्नलिखित में कौन सी नदी उत्तर प्रदेश के मैदानी क्षेत्र से निकलती है। तो उत्तर प्रदेश के मैदानी क्षेत्र से निकलती है कौन कौन से देखते हैं। तो यहाँ पर आपका देखिए, यहाँ पर वरुणा, वरुणा भी है, पांडो भी है, ईसन भी है और आपकी सई, अर्थात ये सभी नदियाँ जो हैं वो आपकी सभी नदियाँ आपकी मैदानी क्षेत्र से ही निकलती हैं। तो ऑप्शन राइट आपका हो जाएगा डी नंबर, ठीक है, डी सही जवाब हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन का जवाब दीजिए कि उत्तर प्रदेश के प्रथम लोकायुक्त कौन थे। चलिए जवाब दीजिए, यहाँ पर 99 का जवाब देना है। उत्तर प्रदेश के प्रथम लोकायुक्त कौन थे? सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन राइट, बिल्कुल सही जवाब आ रहा है। ऑप्शन राइट आपका बी हो जाएगा, ये आपके न्यायमूर्ति श्री विशंभर दयाल थे। और कह सकते हैं कि यहाँ पर उत्तर प्रदेश के प्रथम लोकायुक्त इनका जो समय काल है वो आपका है 1977 से लेके 1982 तक इनका शासनकाल आपका रहा है, ठीक है ना, समझ में आ गया। अगर पूछे कि वर्तमान में कौन है, तो वर्तमान में आपके जो हैं वो न्यायमूर्ति हैं श्री संजय मिश्रा, ये उत्तर प्रदेश के लोकायुक्त हैं वर्तमान में, श्री संजय मिश्रा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन का आते हैं। क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए। तो भाई जिस प्रकार से टेस्ट पेपर आपके कठिन बनते हैं उसी प्रकार से क्वेश्चन आपके दिए गए हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपका दिया है लोकगीत और आपका चर्चित क्षेत्र दिया है। याद रखिए ईसुरी, ईसुरी फाग, ईसुरी जो फाग है ईसुरी, ये आपका है कहाँ पर?
तो ये आपके बुंदेलखंड क्षेत्र से है, ठीक है। ये आपके कहाँ से है? बुंदेलखंड क्षेत्र से संबंधित है। रसिया, और रसिया आपका है ये ब्रज क्षेत्र से है, ठीक है। इसका फोर हो जाएगा रसिया ब्रज क्षेत्र। कजरी, कजरी आपकी है, ये आपकी मिर्जापुर से है। कहाँ से है? मिर्जापुर से है। नौटंकी, तो नौटंकी आपके हाथरस से संबंधित है, ठीक है। तो इसका हो जाएगा आपका कौन? टू हो जाएगा। Three four one two, three four one two, three four one two option right आपका फर्स्ट हो जाएगा। समझ में आ गया? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन का आते हैं। क्वेश्चन आपसे अगला है कि बजहर पर्व किस जनजाति द्वारा मनाया जाता है? बजहर पर्व किस जनजाति द्वारा मनाया जाता है? याद रखिएगा, जीएस पढ़ते रहिए, करंट पढ़ते रहिए, नहीं बाद में पछताएँगे और दोष देंगे चैनल वालों को। चैनल वाले तो अपनी जी जान लगा देते हैं, पूरी मेहनत कर देते हैं, लेकिन जब आप लोग जीएस नहीं देखते हैं तो चैनल वाले डालना बंद कर देते हैं और फिर इजी क्वेश्चन लेके आते हैं ताकि आप लोग देखने लगें और आपका मन लगने लगे। आप लोग मन के लिए नहीं पढ़ते, ठीक है, आप लोग मन के लिए मत पढ़िए, आप जॉब के लिए पढ़िए। और जॉब के लिए अगर पढ़ेंगे तो आपको सरल प्रश्न और कठिन प्रश्न दोनों पढ़ना पड़ेगा, जीएस में मन लगाना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपका दिया है बजहर पर्व किस जनजाति द्वारा मनाया जाता है, तो 101 का ऑप्शन राइट यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन राइट सी नंबर, ये आपके थारू जनजाति द्वारा। याद रखिए बजहर नामक पर्व है वो आपके थारू जनजाति द्वारा है और आपको पता है कि थारू जनजाति उत्तर प्रदेश में पाई जाती है। कहाँ पर? तो गोरखपुर के तराई भाग से, तराई भाग में निवास करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि नवनिर्मित आगरा लखनऊ ग्रीनफील्ड एक्सप्रेसवे निम्नलिखित में से किस जिले से होकर नहीं गुजरता है? तो यहाँ पर आपका जो जवाब है सही क्या हो जाएगा? आग-, आगरा लखनऊ ग्रीनफील्ड एक्सप्रेसवे ये आपकी कहाँ से होकर नहीं गुजरता? यहाँ पर 102 का ऑप्शन राइट आपका क्या हो जाएगा? तो देखो आपको पता होना चाहिए कि कहाँ से गुजरता है। आगरा, फिरोजाबाद, मैनपुरी, इटावा, औरैया, कन्नौज, कानपुर नगर, हरदोई, उन्नाव और लखनऊ, ठीक है। ये सिक्स लेन वाले इस प्रकार से देखा जाए तो 302 किलोमीटर की लंबाई है। और यहाँ पर जो आपका जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी, ये आपके बाराबंकी से होकर नहीं गुजरता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन का आते हैं। क्वेश्चन आपसे अगला है कि केवल ब्लैक बग अर्थात काला हिरण को समर्पित भारत का पहला आरक्षित क्षेत्र किस जिले में स्थित है? तो केवल ब्लैक बग अर्थात काला हिरण को समर्पित भारत का पहला आरक्षित क्षेत्र जो आपका है वो आपका कौन? 103 का ऑप्शन राइट आपका डी, आपका ये है प्रयागराज। याद रखिएगा क्या है आपका, तो यहाँ पर आपका डी नंबर हो जाएगा प्रयागराज है, ठीक है। और प्रयागराज में कहा तो मेजावन, मेजावन में, ठीक है। चलिए यहाँ पर कह सकते हैं ये भारत का पहला आरक्षित क्षेत्र आपका है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका दिया है कि आर्थिक समीक्षा 2018-19 के अनुसार वर्ष 2017-18 में भारत की सकल घरेलू बचत दर कितनी थी?
तो यहाँ पर देख सकते हैं दो हज़ार उन्नीस अठारह उन्नीस के अनुसार जो आपके दो हज़ार सत्रह अठारह की पूछी गई है आपकी सकल घरेलू बचत अर्थात जीडीपी। तो जीडीपी का कितने परसेंट आपकी है? तो यहाँ पर देख सकते हैं एक सौ चार का ऑप्शन फर्स्ट हो जाएगा, जीडीपी का तीस पॉइंट पाँच परसेंट, ठीक है। और यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन को आते हैं। क्वेश्चन आपसे अगला है कि आर्थिक समीक्षा 2018 अनुसार 2017-18 में भारत में सकल बचत में आर्थिक हिस्सा क्या है? तो सकल बचत में जो आर्थिक हिस्सा है वो आपका है सी नंबर, निजी कॉरपोरेट क्षेत्र का आपका हिस्सा कह सकते हैं ज़्यादा आपका है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला है कि मानव पूंजी में बढ़ता हुआ विनियोग निम्न से किसे अग्रसारित करता है? तो मानव पूंजी में बढ़ता हुआ जो आपका विनियोग है ये अग्रसारित करता है आपकी ऑप्शन राइट। यहाँ पर देखते हैं कुशल में कुशलता में विकास, उत्पादकता में वृद्धि, यहाँ पर डी नंबर आपका सही जवाब हो जाएगा। सभी का आपका यहाँ पर कह सकते हैं मानव पूंजी में बढ़ता हुआ विनियोग अग्रसित करता है सभी में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर समावेशी समृद्धि के लिए क्या आवश्यक है? यहाँ से क्वेश्चन आपका हमेशा भी बनता है, समावेशी सूचकांक से पूछ लेता है, और अभी यह क्वेश्चन आपका पीसीएस में पूछा भी गया था। तो समावेशी समृद्धि के लिए क्या आवश्यक है? तो याद रखिएगा समावेशी के लिए आपका जो है वो आपकी सभी चीज़ें आवश्यक हैं, अर्थात कृषि का पुनरुद्धार करना चाहिए, शिक्षा एवं स्वास्थ्य सामाजिक सेवाओं की आधिकारिक उपलब्धता होनी चाहिए, अधोसंरचनात्मक सुविधाओं का विकास भी होना चाहिए, अर्थात ये सभी पॉइंट आपके आपके समावेशी समृद्धि के लिए आवश्यक है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका दिया गया है कि कृषि मंत्रालय की वार्षिक रिपोर्ट 2017-18 के अनुसार भारत में फसलों की बुआई के अंतर्गत शुद्ध क्षेत्रफल लगभग कितना है? तो 2017-18 के अनुसार जो आपकी भारत में फसलों की बुआई के अंतर्गत है तो शुद्ध क्षेत्रफल जो आपका हो जाएगा कितना हो जाएगा? 108 का ऑप्शन राइट आपका यहाँ पर बनेगा आपका ए नंबर 114.1 मिलियन हेक्टेयर है, ये बुआई के अंतर्गत आपका आता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका अगला है कि आर्थिक समीक्षा 2018 अनुसार अठारह उन्नीस के अनुसार वर्ष 2017-18 में निम्नलिखित में से कौन सा कृषि उत्पाद अपने निर्यात से निर्यात से देश में सर्वाधिक विदेशी मुद्रा का अर्जन किया है? तो देख याद रखिएगा कि अपने निर्यात अर्थात इसने निर्यात किया है, किस चीज़ का निर्यात किया है जिसमें विदेशी मुद्रा आपकी अर्जित हुई है? तो यहाँ पर देख सकते हैं एक शून्य का ऑप्शन राइट आपका हो जाएगा यहाँ पर बी नंबर, ठीक है। चावल है, ठीक है भाई, चावल है जो कि कह सकते हैं 2017-18 में आपकी कह सकते हैं 7,806 मिलियन डॉलर आपकी किया था, और यही आपके 2018-19 में जो हो गई है वो सात हज़ार सात सौ तिरपन मिलियन की डॉलर आपका इकट्ठा किया है, ठीक है। तो कहना कह सकते हैं कि थोड़ा सा परिवर्तन आपका आया है इस बार को, ठीक है। अगला है सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमेलित करिए। यहाँ पर दिया है कार्यक्रम और दूसरा दिया है शुरू करने का वर्ष, ठीक है। तो यहाँ पर आपका 110 का सो जो जवाब हो जाएगा क्या हो जाएगा, तो देखते हैं यहाँ पर आपका जवाब जो आपका है वो आपका किस प्रकार से दिए गए हैं। अच्छा, कूट के हिसाब से दिया है तो कूट के हिसाब से यहाँ पर करना पड़ेगा, अर्थात यहाँ पर जो आपकी ये थी यहाँ पर ऐसे थोड़ा कर लेते हैं ताकि आपको समझा सके। हम्म, यहाँ पर जो आपकी है स्वर्ण जयंती ग्राम स्वराज स्वरोजगार योजना है, तो ये आपकी थी आपकी कब? 1999 से, ठीक है, कब से? 1999 से। जो आपकी है स्वर्ण जयंती शहरी रोजगार योजना, ये आपकी थी कब से? तो ये आपकी थी आपके फर्स्ट से, ठीक है। जो आपकी है ट्राइसेम, ट्राइसेम योजना जो आपकी है वो आपकी उन्नीस सौ सत्तानवे से, और द्वाकरा जो आपकी है वो आपकी यहाँ पर हो जाएगा टू, है ना। इसका आपका सी नंबर आपका सही है भाई, इस प्रकार से समझिए, यहाँ पर थर्ड नंबर आपका यहाँ पर सही हो जाएगा, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन को आते हैं, कह रहा है आपसे मनरेगा के संबंध में जो असत्य है उस पर आपको फोकस करना है, जो गलत है वो पूछा है, ठीक है। कह रहा आपसे यहाँ पर देखते हैं किस प्रकार से, हाँ इस प्रकार से क्वेश्चन है। यहाँ पर दिया है कि इस कानून में अनुमोदित कार्यों के प्रकार का उल्लेख है, अच्छा सही है। दूसरा, सरकार के अन्य कार्यक्रमों की भांति इस कार्यक्रम में भी पारदर्शिता एवं जवाबदेही संभव है। अच्छा, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ दिया है पॉइंट कि इस कानून में व्यक्तिगत कार्यों का भी विशेष वर्णन है, यदि वे गरीबी रेखा के नीचे अनुसूचित जाति एवं जनजाति से संबंधित है, ये भी सही है। चौथा है कि इस कानून की एक महत्वपूर्ण विशेषता है कि एक वर्ष में जीरो दशमलव दो चार दो सेवन चार वर्ष के रोजगार की गारंटी है, तो ये बात आपकी गलत है यहाँ पर, ठीक है। तो डी नंबर आपका यहाँ पर क्या हो जाएगा भाई, गलत आपका हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर कह सकते हैं कि सौ कितने भाई, तो सौ दिन की आपकी है, सौ दिन की, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन को आते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला बनता है कि MNREGA M G N R I G A के लिए वित्तीय वर्ष दो हज़ार अठारह उन्नीस में जो आवंटन है वो कितने करोड़ रुपए है? तो मनरेगा के लिए जो आपका है वो आपका है आपकी पचपन हज़ार करोड़ रुपए, ठीक है। कितना भैया? तो पचपन हज़ार करोड़ रुपए। यही दो हज़ार सत्रह अठारह में था अड़तालीस, और यही बढ़ाकर कितना हो गया है, पचपन हो गया है, ठीक है। और दो हज़ार उन्नीस बीस में अगर अनुमान लगाया जाए, ठीक है, दो हज़ार उन्नीस बीस में अनुमान जो है वो आपका रहने वाला है साठ हज़ार, ठीक है, साठ हज़ार करोड़ रुपए आवंटित किया गया है, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला है, कहती है जुलाई 2013 में योजना आयोग द्वारा जारी गरीबी के नवीनतम आकलन जो कि तेंदुलकर प्रविधि के अनुसार गरीबी रेखा से नीचे के लोगों का अधिकतम प्रतिशत है। तो गरीबी रेखा के नीचे जो आपके अधिकतम लोग हैं वो आपके कह सकते हैं आपके कहाँ पर, 113 का ऑप्शन राइट यहाँ पर हो जाएगा, ऑप्शन राइट आपका यहाँ पर डी नंबर, ये आपके छत्तीसगढ़ में है। कहाँ पर है भैया? तो ये आपके छत्तीसगढ़ में है, ठीक है। और कह सकते हैं देखो आपका जो गरीबों की देखा जाए लाखों में संख्या आपकी काफ़ी है। उत्तर प्रदेश ऑप्शन में दिया नहीं है, नहीं तो उत्तर प्रदेश पहले स्थान होता। देखो पहला स्थान आपका है यूपी का, ठीक है, दूसरा आपका हो जाएगा बिहार का, ठीक है, फिर आपका कह सकते हैं मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, पश्चिम बंगाल, फिर धीरे धीरे संपूर्ण भारत में होती है। मतलब सर्वाधिक सर्वाधिक नागरिक जनसंख्या वाले आपके हैं, सर्वाधिक जो नगरीय जनसंख्या है उसके अनुसार, इसके अनुसार नहीं होगा, इसका अनुसार आपका ये होगा जो सर्वाधिक नगरीय जनसंख्या है, ठीक है, उनके हिसाब से।
और गरीबी में देखा जाए तो गरीबी के अनुसार आपका कौन बनेगा? तो छत्तीसगढ़ आपका पहले स्थान पर है, फिर आपका आता है झारखंड दूसरे स्थान पर, ठीक है, फिर आपका आता है मणिपुर, ठीक है, फिर आपका अरुणाचल प्रदेश, फिर बिहार, फिर संपूर्ण भारत, ठीक है, इसके हिसाब से प्रतिशत आपका हो जाएगा। तो यहाँ पर कह सकते हैं सर्वाधिक जनसंख्या आपको यूपी में पता है, यूपी, बिहार, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, पश्चिम बंगाल, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं, कह रहा आपसे जुलाई 2013 में योजना आयोग द्वारा जारी आंकड़ों के अनुसार निम्नलिखित राज्यों में से किसमें गरीबी रेखा के नीचे जनसंख्या का निम्नतम प्रतिशत मिलता है? अर्थात गरीब लोग वहां पर नहीं है, कहां पर भाई? तो 114 का ऑप्शन आपका डी, ये प्रतिशत के आधार पर देखा जाए तो अंडमान निकोबार में बहुत कम है आपके गरीब लोग, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं, कह रहा आपसे कि उत्तर प्रदेश के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। 115 नंबर है और यहाँ पर आपका दिया गया है कूट के हिसाब से, ठीक है। कह रहा आपसे जनगणना 2011 के अनुसार सर्वाधिक साक्षरता दर वाला जिला आपका गौतम बुद्ध नगर है। बात बिल्कुल सही है, साक्षरता दर आपका कहाँ है? गौतम बुद्ध है। दूसरा, न्यूनतम साक्षरता दर वाला जिला आपका श्रावस्ती है, ये भी बात सही है। तीसरा, सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जिला कौन है? तो आपका जौनपुर है, ये भी बात सही है। नगर निगम क्षेत्र की जनसंख्या के आधार पर सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला आपका गाजियाबाद है, सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला गाजियाबाद है नगर निगम के हिसाब से, ठीक है, नगर निगम क्षेत्र के आधार पर, तो ये भी बात सही है। अर्थात वन टू थ्री फोर वही ऑप्शन, तो डी है, सभी आपके सत्य यहाँ पर हैं, ठीक है। अगला है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यहाँ पर 116 नंबर है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कह रहा है आपसे पहला पॉइंट कि भारत में जनसंख्या का ग्रामीण से शहरी प्रव्रजन सर्वाधिक है। भारत में जनसंख्या का ग्रामीण से शहरी प्रव्रजन है, ठीक है। ग्रामीण से ग्रामीण प्रव्रजन मुख्यतः महिला प्रव्रजन है। अच्छा, यहाँ पर कह सकते हैं कि जनसंख्या का एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाना ही प्रव्रजन कहलाता है। अब तो आपको समझ में आ गया प्रव्रजन, और प्रव्रजन दो प्रकार के होते हैं, स्थायी और आपके अस्थायी, ठीक है। तो इसका आपका जो दिया है ए नंबर, ए आर और दोनों सही हैं, आर एक ही सही व्याख्या करता है, तो थोड़ा सा डाउट लग रहा है। आर ए और आर दोनों सही हैं, आर एक ही सही व्याख्या नहीं करता है, तो इसका जवाब आपका बी हो जाएगा। मतलब कि ये तो है लेकिन ये महिलाओं के ऊपर डिपेंड नहीं हो रहा है, ठीक है। तो महिलाएं ज़्यादा नहीं जाती हैं, जाती हैं औरत वगैरह जाते हैं, सॉरी मतलब मनुष्य लोग जाते हैं, जो कह सकते हैं मनुष्य, सॉरी मतलब जो मैन होते हैं, आदमी होते हैं, तो आदमी क्या होते हैं, कमाने के उद्देश्य से जाते हैं बाहर, है ना। तो वो लोग मनु जो जाते हैं वो मनुष्य जाते हैं, मतलब कह सकते हैं आदमी जाते हैं, महिलाएं नहीं जाती हैं, है ना। तो यह बी आर वाला एक ही व्याख्या नहीं कर रहा है, तो इसका बी जवाब आपका हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका सत्रह नंबर है, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमेलित करिए। यहाँ पर आपका दिया प्रकृति और आपका राज्य, ठीक है। यहाँ पर दिया है सर्वाधिक जनसंख्या वाला जो केंद्र शासित प्रदेश है, तो यहाँ पर आपका कूट कूट शायद हाँ इस प्रकार से मिलान किया गया आपका। तो यहाँ पर देखते हैं, हाँ यहाँ पर दिया है सर्वाधिक नगरीकृत राज्य, सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला केंद्र शासित प्रदेश आपसे पूछा है है ना? सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है? तो यहाँ पर कह सकते हैं जनसंख्या घनत्व, और भैया जनसंख्या घनत्व जो आपका है वो केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली है, ठीक है। अच्छा, ये तो आपका इसी का हो जाएगा। सर्वाधिक नगरीकृत राज्य, तो सर्वाधिक नगरीकृत जो आपका हो जाएगा कौन सा हो जाएगा यहाँ पर? तो आपका गोवा हो जाएगा, गोवा हो जाएगा, ये भी सही हो गया। अधिकतम जनसंख्या घनत्व वाला राज्य बात करें तो अधिकतम जनसंख्या घनत्व आपका जो हो जाएगा, सबसे अधिक जनसंख्या घनत्व राज्य, राज्य पूछा है तो आपका बिहार हो जाएगा भाई इसका, ठीक है। और शहरी आबादी वाला राज्य आपका ये हो जाएगा one two four three, one two four three है कहीं, one two four three D number आपका हो जाएगा, ठीक है। अगला है कि निम्नलिखित में से कौन सी योजना शहरी अधोसंरचना के विकास के लिए घोषित की गई नई योजना है? देख सकते हैं यहाँ से क्वेश्चन आपका पूछा गया था। और शहरी अधोसंरचना के विकास के लिए घोषित की गई आपकी नई योजना जो है वो आपकी कौन सी है? 118 में। तो यहाँ पर आपका देख सकते हैं कि स्वच्छ भारत मिशन भी है, हेरिटेज सिटी डेवलपमेंट आपका ऑर्गेनाइजेशन योजना ये भी है, स्मार्ट सिटी, अर्थात ये सभी आपके यहाँ पर सही हो जाएगा, डी नंबर आपका सही हो जाएगा। ये सभी योजनाएं आपकी जो है वो आपकी हैं। अगला है कि राष्ट्रीय नगरीय पुनर्विकासकरण मिशन किसके नाम से जोड़ा गया है? तो जो राष्ट्रीयकृत आपका है राष्ट्रीय नगरीय पुनर्वीकरण मिशन जोड़ा गया है वो आपको जोड़ा गया एक सौ उन्नीस का ऑप्शन आपका हो जाएगा यहाँ पर आपका बी नंबर, ये आपके जवाहरलाल नेहरू से जोड़ा गया, ठीक है। और यहाँ पर अगला है कि वर्ल्ड पॉपुलेशन प्रॉस्पेक्टस 2019 अनुसार पूर्वी एशिया में सर्वाधिक घनी आबादी वाला देश कौन है? वह पूर्वी एशिया में सर्वाधिक घनी आबादी वाला देश आपका जो है कौन सा है? 120 का ऑप्शन राइट आपका डी हो जाएगा, ये आपका है दक्षिण कोरिया। कौन सा है भाई? तो आपका दक्षिण कोरिया हो जाएगा, याद रखिएगा, ठीक है। दक्षिण कोरिया जो जनगणना तो देखा जाए 2018 में 526 था, उत्तर कोरिया में देखा जाए तो 212 था, जापान में तीन सौ उनचास था और आपका चीन में 112 था, ठीक है। तो इस प्रकार से ऑप्शन आपका डी यहाँ पर हो जाएगा, ठीक है। तो आज की वीडियो में इतना ही रखते हैं। तो देखें कि प्रश्नों का लेवल भी हमने हाई रखा है और भाई किसी को तो मज़ा नहीं आया होगा, जो लोग बिल्कुल सरल सरल पढ़ने वाले होंगे वो तो मज़ा आता है कब एग्जाम में दे के आते हो तो फिर यूट्यूब वाले को गाली देते हो कि अरे यार यूट्यूब में कुछ मज़ा नहीं आया। यूट्यूब वाले तो बहुत कुछ पढ़ा रहे हैं आपको, देख ही सकते हैं क्या पढ़ाना पढ़ा रहे हैं और कैसा पेपर बन रहा है, ऐसे ही पेपर मिलता है, है? ठीक है। तो हम लोग मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।